C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की पाठ्यपुस्तक दूर्वा, भाग एक।
तीसरा पाठ, घर, पृष्ठ संख्या चौदह से उन्नीस तक। प्रस्तुत है पाठ घर। बड़ा ऊ, न ऊ, न, ऊन। ग ग पर आ की मात्रा, य, गाय गाय। त, र पर आ की मात्रा, रा, ज पर बड़े ऊ की मात्रा और बिंदी। त, रा, जू, तराजू। घ, र घ, र, घर। प पर आ की मात्रा, पा, न पा, न, पान। ह, ल हल हल। दो। अब आप इन शब्दों और वर्णों को पहचानिए और मेरे साथ बोलिए। ऊन,
ऊन,
गमला,
गमला,
तराजू,
तराजू,
पान,
पान,
हल,
हल,
घर,
घर,
Kitaab,
Kitaab,
ग,
ग,
पा,
पा,
ह,
ह,
जू,
जू,
घ।
घ,
तीन। अब इन शब्दों को सुनिए और मेरे साथ दोहराइए। ऊन,
ऊन,
जून,
जून,
जूता,
जूता,
गीता,
गीता,
घड़ा,
घड़ा,
घड़ी,
घड़ी,
ताऊ,
ताऊ,
ताई,
ताई,
गगन,
गगन,
गमला,
गमला,
तबला,
तबला,
महीना,
महीना,
गायक,
गायक,
नायक,
नायक,
पालक,
पालक,
पालकी,
पालकी,
पहला,
पहला,
दूसरा,
दूसरा,
तीसरा,
तीसरा,
तस्वीर।
तस्वीर।
चार। अब आप इन वर्णों को लिखने का अभ्यास करें।
बड़ा ऊ, ग, घ, प, य, ह। पाँच। यहाँ पर कुछ चित्र दिए गए हैं और साथ ही कुछ शब्द भी दिए गए हैं। आपको इन चित्रों के साथ इन शब्दों का उचित मिलान करना है। यहाँ पर तालाब का चित्र है, तराजू का चित्र है, कबूतर का चित्र है, पालकी का चित्र है, महल का चित्र है और पपीते का चित्र है। अब आप इन शब्दों को इन दिए गए चित्रों के साथ मिलाएँगे। तो दिए गए शब्द हैं कबूतर, पपीता, तालाब, पालकी, महल, तराजू, मटका। मौखिक पाठ। अब मैं वाक्य बोलूँगा और आप इन वाक्यों के साथ जी हाँ या जी नहीं लगाकर उत्तर देंगे। मैं Kitaab दिखाते हुए पूछता हूँ, क्या यह Kitaab है?
जी हाँ, यह Kitaab है।
मैं कॉपी दिखाते हुए पूछता हूँ, क्या यह Kitaab है?
जी नहीं, यह Kitaab नहीं है।
अब मैं कुछ वाक्य बोलूँगा और आप उन्हें दोहराएँगे। क्या यह कलम है?
क्या यह कलम है?
हाँ, यह कलम है।
हाँ, यह कलम है।
नहीं, यह कलम नहीं है।
नहीं, यह कलम नहीं है।
तीन। अब मैं अलग-अलग वस्तु या चित्र दिखाते हुए प्रश्न पूछूँगा और आप उनका उत्तर देंगे।
मैं कॉपी दिखाते हुए पूछता हूँ, क्या यह कॉपी है?
जी हाँ, यह कॉपी है।
अब मैं हल का चित्र दिखाते हुए पूछता हूँ, क्या यह तराजू है?
जी नहीं, यह तराजू नहीं है, यह हल है।
अब मैं घड़ी दिखाते हुए पूछता हूँ, क्या वह घड़ी है?
जी हाँ, वह घड़ी है।
अब मैं दीवार दिखाते हुए पूछता हूँ, क्या वह दरवाज़ा है?
जी नहीं, वह दरवाज़ा नहीं है, वह दीवार है।
अब मैं दवात दिखाते हुए पूछता हूँ, अब मैं दवात दिखाते हुए पूछता हूँ, क्या वह दवात है?
जी हाँ, वह दवात है।
यहाँ एक मटके का चित्र है। इस पर कुछ वर्ण और मात्रा लिखी हुई हैं, जो हैं ग, घ, बड़े उ की मात्रा, ह, बड़ा ऊ, य और प। अब आप इन वर्णों और मात्रा को मिलाकर सार्थक शब्द बनाइए और लिखिए।
योग्यता विस्तार। विद्यार्थियों के स्तर को ध्यान में रखते हुए उसके आसपास के नए-नए शब्दों और वस्तुओं को Baatcheet का विषय बनाएँ। यदि नए शब्द प्रयोग में लाएँ तो उन्हें केवल मौखिक रूप में प्रस्तुत करें। उनके लिखित रूप विद्यार्थियों के सामने न लाएँ। तीन, मातृभाषा प्रभाव के कारण कुछ विद्यार्थियों के उच्चारण में गलती होने पर उसे न रोकें। विद्यार्थियों की सहज अभिव्यक्ति की प्रशंसा करें। धीरे-धीरे उच्चारण का मानक रूप बार-बार बोलकर सही उच्चारण सामने लाएँ।
दूर्वा भाग एक। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कलाकार प्रवीण शर्मा, तिलक राज, राजेश आहूजा और सत्यश्रवा शर्मा। ध्वन्यांकन बटी लैंगलिंगडो तथा निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.